पैज्ली टच क्लासी और कंपरेटिव लुक चाहती हैं यदि आप तो अपने होम डेकोर में शामिल करें कुछ खास चीज़ों को, जैसे कि पैज्ली टच आखिर है क्या? फूल पत्तियों से जो डेकोरेशन होती है अपने हाथ से बनाई हुई, इसी को हम कुछ टेबल मैट पे उतार लेते हैं, कुशन पे उतार देते हैं, बेड कवर पे, तो इसी को हम कह देते हैं paisley touch. Paisley touch table mat, cushion, bed cover, curtains, table napkins आदि आपके घर में अलग ही अंदाज देंगे। अपने लिविंग रूम के कोने में पड़े हुए बोरिंग से टेबल लैंप को भी आप एक पैज्ली टच दे सकते हैं। प्लेन दीवारों पर भी आप पैज्ली प्रिंट का इस्तेमाल करके अपने घर को एक क्लासिक लुक दे सकते हैं। हेलो एंड नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं। और आज मैं जो वीडियो आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ वो है अपने घर की प्योर डेकोरेशन, वो भी देसी स्टाइल में। तो देसी टच एक हमारे दिल को टच कर देता है। अपने ड्रीम होम को अलग अंदाज में सजाने, कूल टच या क्लासी टच देने के लिए आज मैं उसका मेकओवर करने वाली हूँ प्योर बिल्कुल देसी स्टाइल में। और जब प्योर देसी स्टाइल की बात चली है तो फ्रेंड्स, कभी-कभी मन करता है कि मिट्टी के जो गिलास होते हैं, जिसको हम कुल्हड़ भी बोल देते हैं, उसमें चाय पीने का। और मौसम इतना अच्छा है तो इस मिट्टी के गिलास में चाय पीने का अलग ही स्वाद आया है। इसी तरीके से कभी-कभी मौसम ऐसा हो जाता है जिसमें हम अपने घर की डेकोरेशन को कुछ अलग टच देना चाहते हैं। नॉर्मल डेकोरेशन तो आप हमेशा कर कर रखते हैं या अपने घर को हमेशा साफ रखते हैं, लेकिन जब वेदर बहुत अच्छा हो, जैसे कि कभी धूप आ रही है, कभी बारिश हो रही है और सिर्फ पंखे चलाने से ही काम चल रहा है, एसी की ज़रूरत नहीं है, कूलर की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे में हमारे पास थोड़ा सा टाइम हो जाता है फालतू, क्योंकि हम ज़्यादा एसी के पास नहीं बैठ पाते हैं और हम सोचते हैं अपने इस खाली समय को कैसे यूज़ किया जाए। तो आज ऐसी ही वीडियो आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ जिसमें मैं अपने घर का मेकओवर कर रही हूँ, जिसमें साफ़ सफाई भी बहुत मेन इम्पोर्टेंट पार्ट है। और बारिश के दिनों में हल्की सी चिपचिपाहट से आप कितना भी क्लीन कर लें फिर भी आपको ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गंदा सा है। तो इसके लिए सबसे फ्रेंड्स पहले आपको हर सामान को एक प्रॉपर प्लेस देना होगा। यहाँ पे मैं जो मेरा प्लेटों का स्टैंड है उसका यूज़ किया है, पुरानी चीज़ें भी यूज़ हो जाती हैं। और देखिए हमारे बच्चे जब अगली क्लास में आते हैं तो पुरानी बुक्स, स्टोरी वाली जो बुक्स होती हैं हिंदी की, उन्हें फेंके मत, उन्हें एज ए ड्राइंग रूम में डेकोरेशन के लिए रखिए। इससे क्या होगा, कभी ना कभी हमारे बच्चों को ज़रूरत पड़ती है कि एक टॉपिक कहीं से उठाना होता है और कभी ना कभी ऐसी बुक हमारे काम आ जाती हैं, नहीं तो अदरवाइज हम इन बुकों को इधर उधर ही डाल देते हैं या कबाड़ी वाले को दे देते हैं और मौके पर हमें चीज़ नहीं मिलती। इसी तरीके से फ्रेंड्स बारिश के दिनों में आप हफ़्ते दस दिन के अंदर अपने जो सोफे के कवर हैं उन्हें ज़रूर चेंज कीजिए। यहाँ पे मैंने जो सोफे का कवर यूज़ किया है, देखिए पुरानी चीज़ों को यहाँ पे यूज़ करना ज़रूरी है। तो ये मेरे पास एक जयपुरी रजाई थी, जिसको आप कुल्टेड रजाई भी बोल सकते हैं। इसके अंदर फॉर्म भरी हुई है और फॉर्म की जो रजाई होती है ना तो ज़्यादा यूज़ होती है और ना ही बिछाई जाती है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सिल्की होती है। रेशम वर्क इसमें ज़्यादा हो जाता है। रेशम वर्क मतलब बहुत ही ज़्यादा सिल्की है और सिल्की जो कपड़ा होता है ना तो बेडशीट पे बिल्कुल सही से बैठ सकता है, बिछा सकते हैं। तो इन रजाइयों का या इस बेडशीट का मुझे कैसे यूज़ करना था, मैंने अपने सोफे के कवर बना दिए और अच्छे तरीके से मेजरमेंट करके ही मैंने इन्हें कटिंग करा था। जो फिल वाला डेकोरेशन वाला पार्ट था, जैसे कि पूरी बेडशीट लगा, लगाते हैं, चारों तरफ़ एक फिल झालर सी लटकती है। उस झालर वाले पार्ट को मैंने इस तरीके से काटा है, कटिंग करी है कि तीनों सोफे के ऊपर अच्छी तरीके से आ जाए और ना ही मुझे कोई फालतू कपड़ा इधर उधर से खरीद कर लगाना हो। और जब मैंने इसको बिल्कुल सही मेजरमेंट के हिसाब से काटा था, सिलाई करी तो जो झालर वाला पार्ट था वो तीनों सोफे पे नीचे की तरफ़ साइड में लटकता है, जिससे कोई आइडिया भी नहीं ले पाता है कि ये सोफे का कवर नहीं है, कोई बेडशीट थी। तो इस तरीके से चीज़ों को यदि हम थोड़ा सा अट्रैक्टिव बना के सिलाई करते हैं तो हमारी पुरानी चीज़ें, रखी हुई चीज़ें भी यूज़ हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये जो कवर मैं लगा रही हूँ टेबल के ऊपर, ये भी मैंने अपने हाथ से स्टिच किया था, कढ़ाई करी थी, एम्ब्रॉयडरी करी थी। और यहाँ पे जो गिलास मैं दिखा रही हूँ, ये तीन दिन पुराना या चार दिन पुराना है। तो जो मनी प्लांट के पत्ते थे वो मतलब ज़्यादा गर्मी की वजह से थोड़ा सा जल गया। तो यहाँ पे टाइम टू टाइम इन चीज़ों को चेंज करना ज़रूरी होता है। अगर आप मनी प्लांट में पॉजिटिव एनर्जी ढूंढते हैं तो मनी प्लांट की केयर करना बहुत ज़रूरी है। उसका टाइम टू टाइम आप पानी चेंज करते रहिए। तीन चार दिन में जो पानी होता है वो थोड़ा सा गंदा हो ही जाता है। और ड्राइंग रूम की जो डेकोरेशन होती है वो बिना कालीन के, बिना रग्स के अधूरी होती है। जैसे कि हम सोफे पे कवर डालते हैं, कुशन ज़रूरी है, इसी तरीके से ड्राइंग रूम की डेकोरेशन में कालीन भी एक मेन पार्ट होता है। मैंने आज इस वीडियो की स्टार्टिंग में एक वर्ड बोला था, पैज्ली टच। यहाँ पे आप कालीन के ऊपर आराम से देख सकते हैं, ये भी एक पैज्ली टच ही आता है। या मेरी टेबल मैट के ऊपर, टेबल जो है इसके ऊपर जो कवर डला हुआ है, इसके ऊपर भी मैंने एक छोटी छोटी सी एम्ब्रॉयडरी से काम किया हुआ है। उस एम्ब्रॉयडरी को भी आप कह सकते हैं। आखिर मैं अपने वर्डों में कहूँ तो किसी भी चीज़ को यदि आप फूल पत्तियों को भी किसी डेकोरेशन के रूप में उभार कर लेकर आते हैं या कोई सिंपल सी चीज़ है उसे एक अट्रैक्टिव सा लुक देते हैं सामने, मतलब सारी निगाहें जो है ना सब कुछ छोड़ के उसी चीज़ के ऊपर आ जाए तो हम, मैं कह सकती हूँ वो एक पैज्ली टच है। जैसे कि यहाँ पे भी आप ये गमला देख रहे हैं, गमला बिल्कुल प्योर मिट्टी का है, ना उसके ऊपर कोई पेंट है और सिंपल सा प्लांट लगा हुआ है, लेकिन मुझे ये एक अट्रैक्टिव टच देना है को तो मैंने क्रोशिया का बनाया हुआ एक डिजाइन था जिसको इस तरीके से क्रिएट करा है कि सामने वाला पहचान नहीं सकता कि इसके पीछे मिट्टी का गमला है। और पैज्ली टच का मतलब ये नहीं है कि इतना बड़ा सा नाम ले दिया, पता नहीं क्या चीज़ की डेकोरेशन है। किसी भी चीज़ को देखिए, हर चीज़ की एक डेकोरेशन एक पैटर्न में होती है, चाहे रेक्टेंगल शेप में ले लीजिए, स्क्वायर शेप में ले लीजिए, अगर वो नहीं है, मैट्रिक भाषा में बोलूँ, अगर वो वर्ड नहीं है तो आप इसे अपने फूल पत्तियों के डिजाइन में ले लीजिए, छोटी छोटी सी जो बुटीक होती है उसको, तो ये सब एक पैज्ली टच ही होता है। और यहाँ पे एक छोटा सा टिप्स भी देना चाहती हूँ फ्रेंड्स, अक्सर हम लोगों के घरों में जब हम कुशन कवर को धोते हैं तो उसकी सिलाई निकल जाती है कहीं ना कहीं से। भाई मशीन में कपड़े धुलते हैं तो ये सब एक नॉर्मल सी बात है, और आप ऐसे ही उस सोफे के कुशन को लगा देते हैं जो बहुत ही आपके लिविंग रूम को मतलब बैड टच देता है, बिल्कुल अच्छा सा नहीं लगता, सारी मेहनत पे पानी फिर जाता है। यदि आपके घर में हाथ वाली मशीन नहीं है तो आप सुई से सिल सकते हैं, क्योंकि कोई आपके कुशन को उठा के ये नहीं देख रहा है कि इस पे मशीन की सिलाई है या हाथ की सिलाई है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, एक और छोटी सी बात आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। अक्सर कभी-कभी हम लोगों के घर में इतने सारे गेस्ट आ जाते हैं जो हमारा सोफे का सिटिंग एरिया है वो हमें कम पड़ जाता है, तो हमें एट जब भी कुछ ना कुछ ऐसा इंतज़ाम करना पड़ता है, अलग से चेयर डालनी पड़ती है, स्टूल डालने पड़ते हैं। यदि आपका छोटा सा लिविंग रूम भी है तो उसमें कुछ ऐसी चीज़ों को ऐड करिए, जैसे सिटिंग स्टूल होते हैं, जो प्लास्टिक का सिटिंग स्टूल होता है उस पर भी आप पुरानी टी शर्ट से इस तरीके से कवर डाल सकते हैं कि कोई पहचान ना पाए वहाँ पे कोई स्टूल है। इसी तरीके से जो आपके घर के मनी प्लांट हैं, नेचुरल प्लांट्स के जो पौधे होते हैं, गमले हैं, उनको भी आप इस तरीके से डेकोरेट करके किसी भी खाली पॉट में रख सकते हैं। यहाँ पे दो तीन फ़ायदे हो जाते हैं। देखिए, आपकी जो किचन के खाली बर्तन हैं वो यूज़ हो गए, आपको कोई परचेज करके आपको अलग से कोई गमला खरीदना नहीं पड़ा है। हाँ, कुछ चीज़ों को, कुछ कंफर्ट्स को आपको लगाना पड़ता है, उन कंफर्ट्स को लगाने से आपका जो डेकोर है, होम डेकोर है, वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है। दिवाली वाली लाइटों को तो अक्सर यूज़ कीजिए, क्योंकि मैं अक्सर अपनी वीडियो के अंदर बिल्कुल एक हो सिंपल सा होम डेकोरेशन आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, कोई एक्सपेंसिव चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती हूँ। अक्सर देखिए, पैसे खरीद के तो हर कोई डेकोरेशन कर सकता है, लेकिन मिडिल क्लास फैमिली में सभी की जिम्मेदारियां होती हैं।
बस कुछ तरीकों से हम अपने होम डेकोर के आइडिया को साफ़ कर सकते हैं, नीट एंड क्लीन रख सकते हैं। चीज़ों को जहाँ से उठाया होता है वहीं पे रखिए, ये एक अपनी हैबिट में हमेशा शामिल रखिए। जब भी आपका घर बिल्कुल नीट एंड क्लीन रहना शुरू हो जाएगा, पुरानी चीज़ों को इस तरीके से लगाइए कि कोई पहचान ना पाए कि ये अब से दस साल पुरानी चीज़ है या बहुत मतलब अभी ख़रीद के लेके आए हैं। जैसे कि ये हमारा जो प्लेटों का स्टैंड होता है वो है, ये बच्चों के खेलने का मतलब ई रिक्शा जो है, अब बच्चे बड़े हो गए हैं तो इन चीज़ों को फेंका नहीं जा सकता है। इन चीज़ों को पेंट करके आप इतना क्रिएटिव बना दीजिए कि हमारे होम डेकोर का एक बहुत ही बड़ा सा भाग बन जाए। और आपको थोड़ा बहुत भी वक्त मिलता है तो आप अप, इस वक्त का यूज़ कीजिए एंजॉय करके। मैं ये भी हमेशा अपनी बातों में शामिल करती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप पूरा दिन घर के अंदर ही लगे रहें। यदि आपको नेबर के पास जाके गपशप करना पसंद है तो वो काम ज़रूर कीजिए, क्योंकि जो काम आप दिल से करते हैं उस काम से जो एनर्जी निकलती है वो एनर्जी हमेशा पॉजिटिव होती है और हर चीज़ पॉजिटिव हमारी बॉडी के लिए, हमारे घर के लिए अच्छी ही होती है। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स मैंने आप लोगों के साथ अपने दिल की बहुत सारी बातें शेयर करी हैं। यदि आज की वीडियो में आपको कोई भी बात पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, अपना सपोर्ट इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा वायरल हो जाए। चलिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.